नमस्कार सभी को, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। तो सुबह की एक नई क्लास के साथ में पुनः हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। तो जल्दी से सभी आ जाइएगा और कॉपी पेन लेके बैठ जाइएगा और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो भाई। मैं लगातार क्लासें आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, बस आपका काम इतना ही है कि क्लास को शेयर कर दिया करो, वीडियो को लाइक किया करो और साथ में क्लास को अंत तक देखा करो। आज का अपना प्रश्न बेहद ही शानदार प्रश्न है और आज का अपना प्रश्न है कि राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक किसे कहा जाता है? राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है? आपके सामने ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए में है Rana Sanga, option number B में आपके सामने है Rana Kumbha, option number C में है सवाई जयसिंह और ऑप्शन नंबर डी में है राव जोधा। आपको इसमें से बताना यह है कि राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक किस राजा को कहा जाता है। सबसे पहले राणा सांगा के बारे में अगर जानने का प्रयास करें तो आप बताना कि राणा सांगा जो है इनको स्थापत्य कला का जनक तो नहीं कहा जाता, परंतु इनको सैनिकों का भग्नावेश तो कहते हैं। इनको क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है सैनिकों का भग्नावेश। सैनिकों का क्या कहते हैं? भग्नावेश कहते हैं। सैनिकों का इनको भग्नावेश कहा जाता है क्योंकि राणा सांगा के शरीर पर कुल कितने घाव थे? अस्सी घाव थे और अस्सी घाव होने के कारण इनको सैनिकों का क्या कहते हैं? भग्नावेश कहा जाता है। साथ में राणा सांगा जो है इन्होंने एक तो इनको सैनिकों का भग्नावेश कहते हैं और साथ में इनको हिंदू बादशाह के नाम से जाना जाता है, या यूं कहें हिंदू पथ बादशाह। हिंदू पथ बादशाह किसको कहते हैं? तो हिंदू पथ बादशाह के नाम से राणा सांगा को जाना जाता है। एक तो शब्द आता है हिंदू बादशाह, और हिंदू बादशाह साहब मालदेव को कहते हैं, और हिंदू पथ बादशाह राणा सांगा को कहा जाता है। और साथ में एक शब्द आता है हिंदू सुल्तान, और हिंदू सुल्तान आपके किसको कहा जाता है? महाराणा कुंभा जो है इनको हिंदू सुल्तान के नाम से जाना जाता है। राणा सांगा जो थे इनके समय में एक इतिहास प्रसिद्ध युद्ध हुआ था और युद्ध का नाम था साहब खानवा का युद्ध। इनके समय में कौन सा युद्ध होता है? तो इनके समय में होता है खानवा का युद्ध। और खानवा का युद्ध हुआ था सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को रूपवास भरतपुर में एक नदी है और उस नदी का नाम था गंभीर। गंभीर नदी के किनारे कौन सा युद्ध होता है? तो खानवा का युद्ध हुआ था। अगला आपके सामने ऑप्शन है महाराणा कुंभा। राणा कुंभा जो है इनको राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। कला व स्थापत्य कला का जनक कहते हैं। कला व स्थापत्य कला का जनक किसको कहते हैं? महाराणा कुंभा को कहा जाता है। महाराणा कुंभा जो थे इनको राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक क्यों कहा जाता है? क्योंकि एक तो राणा सांगा अपने राणा कुंभा जो थे इनके द्वारा इन्होंने राजस्थान में जो चौरासी गिरी दुर्ग है, राजस्थान में कितने गिरी दुर्ग है? तो राजस्थान में चौरासी गिरी दुर्ग है। इन चौरासी गिरी दुर्गों में से बत्तीस जो गिरी दुर्ग थे ये किसने बनवाए थे? महाराणा कुंभा ने बनवाए थे। जैसे हम बात करें एक दुर्ग आता है जिसका नाम आता है कुंभलगढ़।
एक दुर्ग आता है कुंभलगढ़, एक दुर्ग आता है जिसका नाम आता है अचलगढ़। कुंभलगढ़, अचलगढ़। एक दुर्ग आता है जिसका नाम आता है बसंतीगढ़, एक आता है बदनौर, बदनौर, एक आता है बोमट। ये सारे के सारे दुर्ग जो है वो महाराणा कुंभा के द्वारा बनाए गए हैं। तो इनको राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। कला, क्योंकि महाराणा कुंभा जो थे ये संगीत कला के अंदर भी निपुण थे, ये संगीत के प्रेमी भी हुआ करते थे। इनके संगीत गुरु का नाम भी आप याद रख सकते हो। इनके संगीत गुरु जो थे जिनका नाम था साहब सारंग व्यास, इनके संगीत गुरु का नाम था सारंग व्यास। और सारंग व्यास जो थे इन्होंने संगीत रत्नाकर के नाम से ग्रंथ लिखा था। चित्रकला में भी निपुण थे और चित्रकला गुरु का नाम इनके क्या था, हीरानंद। तो इनको राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक आप कह सकते हो। सवाई जयसिंह की अगर बात करें तो जयसिंह ने अपना एक दुर्ग आता है जिसका नाम आता है जयगढ़। और ये जो जयगढ़ दुर्ग था, इस जयगढ़ दुर्ग में तोपों का कारखाना बनवाया था। जयगढ़ दुर्ग में तोपों का क्या बनवाया था, कारखाना। तोपों का कारखाना किसने बनवाया था, तो जयगढ़ दुर्ग में तोपों का कारखाना जो था ये आपके जयसिंह ने बनवाया था। और इस जयगढ़ दुर्ग में तोपों का कारखाना बनवाया था और यहाँ पर एशिया की सबसे बड़ी एक तोप रखी है, जिस तोप का नाम साहब क्या था, जयबाण तोप था, जिसका वजन 50 टन है, जिसकी लंबाई कितनी है, 20 फीट है। इसके अलावा सवाई जयसिंह ने नाहरगढ़ या सुदर्शनगढ़ दुर्ग का निर्माण भी इनके द्वारा करवाया गया है। साथ में इन्होंने जो है वो जल महल और चंद्र महल बनवाए थे। जल महल, चंद्र महल, जल महल, एक आता है चंद्र महल, चंद्र महल, इन सभी का निर्माण जो वो सवाई जयसिंह के द्वारा करवाया गया है। जोधा जो थे इन्होंने एक तो मेहरानगढ़ दुर्ग बनवाया था। मेहरानगढ़ दुर्ग एक किला है जिस किले का नाम है मेहरानगढ़ का किला, और एक शहर था जिसका नाम था जोधपुर शहर। ये किसके द्वारा बनाए गए हैं, तो ये राव जोधा के द्वारा बनाए गए हैं। इस प्रश्न का आपसे प्रश्न ये पूछा गया था कि राजस्थान में कला व स्थापत्य कला का जनक किसको कहते हैं, तो आपका उत्तर क्या रहेगा, महाराणा कुंभा रहेगा। तो इसका राइट उत्तर महाराणा कुंभा है। और नेक्स्ट क्लास में हम अगला प्रश्न लेकर आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। बस आप क्लास को लाइक कर दो, शेयर कर दो, आपका बहुत बहुत आभार रहेगा। धन्यवाद जी।